हेलो दोस्तों, welcome back to YouTube channel RD classes. दोस्तों, जैसा कि हमने आपसे बोला हुआ था कि बीएड में आपको कैसे लिखना है, पेपर का तरीका क्या है लिखने का, जिससे कि आप ज़्यादा से ज़्यादा स्कोर कर सकें। तो दोस्तों, इससे पहले हम एक वीडियो डाल चुके हैं, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, नहीं तो आप प्लेलिस्ट में चले जाएगा बीएड की में, तो वहाँ पे आपको मिल जाएंगे पेपर और पेपर को कैसे लिखने के तरीके हैं, पॉइंट क्या हैं, आपको टिप्स क्या दिए गए हैं जो आपको पेपर में हेल्प करेंगे आपका स्कोर करने में। ठीक है दोस्तों, तो आज जो वीडियो मैं लेके आया हूँ वो आप देख रहे होंगे, ये पेपर है आपका बीएड का, और पेपर में आपको कैसे लिखना है, ठीक है। कैसे लिखने का मतलब यहाँ पे ये रहेगा कि आपको क्वेश्चन नहीं आता है फिर भी वो क्वेश्चन आपको लिखना है, तो कैसे अपना विचार देंगे वहाँ पे, किन किन चीज़ों को समझेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, देखिए जो पेपर है आपका फर्स्ट सेमेस्टर का ही है, पेपर सेकंड है, आप कोई सा पेपर हो, ध्यान रखना सबके लिए अलग नहीं होगा, एक ही पेपर के जो रूल बता रहा हूँ इसके वही प्रत्येक पेपर में फॉलो होने हैं, ठीक है। वो चाहे वो पेपर आपका किसी का भी हो, कोई सब्जेक्ट हो, कोई सा टॉपिक हो। देखिए सबसे पहला काम होगा आपका कि ये समझ लेना है कि सभी प्रश्नों के उत्तर दीजिए, सभी प्रश्नों के अंक समान है, तो यहाँ पर इस चीज़ का ध्यान रखना है, इसको पढ़ लेना जरूरी है, सभी प्रश्नों के उत्तर देने हैं, आप छोड़ना कोई भी नहीं है। लेकिन हाँ, जब अथवा आ जाए तो अथवा में एक ही करना होता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर दो क्वेश्चन आप देख रहे होंगे स्क्रीन पर, शिक्षा मनोविज्ञान क्या है, इसकी विधियाँ, क्षेत्र तथा कार्यों का वर्णन कीजिए, ठीक है। अथवा इनमें से निर्देशन परामर्श से आप क्या समझते हैं, किशोरों के लिए निर्देशन क्यों आवश्यक है, वर्णन कीजिए। अब देखिए, अगर ऐसे टॉपिक आते हैं, मान लो आपको बिल्कुल नहीं पता शिक्षा मनोविज्ञान क्या है, या इसकी विधियां नहीं पता क्या होती हैं, या फिर आपको निर्देशन और परामर्श से आप क्या समझते हैं, आपने कभी पढ़ाई नहीं है किशोरों के लिए इसके निर्देशन क्यों आवश्यक हैं, तो आप क्या करेंगे। सबसे पहला मैंने बताया था क्वेश्चन पे ध्यान देंगे कि जो वर्ड यूज हुआ है शिक्षा मनोविज्ञान, वो कितने वर्डों से मिलकर बना है, दो वर्डों से। शिक्षा का मतलब होता है, आप जानते होंगे, मानव जो अपनी अंतर्निहित शक्तियां लेकर पैदा होता है उनको सही दिशा में निर्देशित करना शिक्षा का काम होता है। तो एक शिक्षा का सिर्फ बात कर रहा हूँ। उसके बाद मनोविज्ञान का मतलब होता है एक ऐसा विज्ञान जिसके अंतर्गत व्यक्ति के व्यवहार का अध्ययन किया जाए, ठीक है। जैसे मन का विज्ञान, चेतना का विज्ञान आपने सुना होगा, इनको अलग-अलग नामों से दिया गया था। जो वर्तमान में है वो है व्यवहार का विज्ञान, ठीक है, व्यवहार का विज्ञान चल रहा है मनोविज्ञान। तो शिक्षा मनोविज्ञान की बात चल रही है। अब क्या मतलब होगा इसका, अब इसका मतलब होगा जो बालक है वो उसके व्यवहार को किसके द्वारा, शिक्षा के द्वारा को परिमार्जित करना है आपको, ठीक है। तो इसको कैसे कैसे कर सकते हैं, सिर्फ इतना लिखना है कि जो शिक्षा है वो आपकी अंतर्निहित शक्तियों को विकसित करती है। तो बच्चों के भी जो भी हैं वो आनुवंशिकता के कारण जो जितने भी उनके अंदर गुण आते हैं उनको विकसित करना वो शिक्षा का कार्य होता है, ठीक है। अब मनोविज्ञान क्या है, इसके बारे में आप चर्चा कर देंगे, इसकी विधियाँ, क्षेत्र और कार्य। अब देखिए शिक्षा की विधियाँ क्या होती हैं, हम कई कई विधियों से बच्चों को खेलने के द्वारा शिक्षा देते हैं, हम कहानी द्वारा शिक्षा देते हैं, तो बहुत सारे क्षेत्र हैं। आप जो चाहे जिस जिस तरह से बच्चा सीखता है वो सारे इसकी विधियाँ उसके क्षेत्रों में दे सकते हैं। कार्यों का वर्णन भी करना है, शिक्षा मनोविज्ञान किस किस में कारगर होता है तो आप जानते हैं ना, बच्चों को पहली बात तो ये कही सर्वांगीण विकास में सहायक होती है शिक्षा। किसमें? सर्वांगीण। यहाँ पे एक मतलब महात्मा गांधी जी थे, उन्होंने भी बोली थी ये बात, ठीक है। तो आप अब समझ जाएंगे पहला। दूसरा निर्देशन आप नहीं जानते, परामर्श आप नहीं जानते, सिर्फ इनका मतलब तो जानते हैं, आपने पढ़ा नहीं है बेशक निर्देशन क्या होता है, परामर्श क्या होता है, क्या समझते हैं किशोरों के लिए निर्देशन क्यों आवश्यक है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, सबसे पहले हम बात करेंगे निर्देशन और उसके बाद करेंगे परामर्श। निर्देशन का मतलब होता है आप किसी को कोई जानकारी देना, परामर्श का मतलब होता है सलाह, आपसे कोई सलाह ले कि ऐसा कार्य करा जाए या नहीं करा जाए। तो ये हैं आपके निर्देशन और परामर्श। अब इनमें सबसे पहले समझना है आपको निर्देशन क्या होता है, निर्देश देना। अब कोई बालक है, बालक को एकदम कोरी स्लेट कहा था, अब बालक की जो मस्तिष्क होता है वो कोरी स्लेट के समान होता है। इसका मतलब बालक कुछ सीख रहा है तो उसको हम निर्देशित करेंगे कि सही दिशा में सीखे, ठीक है। तो इस तरह से हम क्या करेंगे, इन चीज़ों को समझेंगे। और परामर्श का मतलब अब आप समझ गए ना, किशोरों के लिए निर्देशन क्यों आवश्यक है। किशोरों के लिए निर्देशन इसीलिए आवश्यक है क्योंकि बालक जो मस्तिष्क होता है एकदम कोरी स्लेट होता है, उसको क्या करना है, कैसे करना है, इस चीज़ों का निर्देश उसके कह सकते हैं कोई बड़े लोग जिनको वयस्क बोलते हैं, वयस्कों द्वारा उन्हें निर्देशन दिया जाता है, जिससे कि वो अपने कार्यों को एवं जो भी जीवन में उपयोगी कार्य है उन्हें को सीखने में सहायता करता है, ठीक है। तो ये निर्देशन के बारे में बता देंगे और परामर्श सलाह की बात हो गई वो आप बता सकते हैं, ठीक है। तो इनके बारे में भी आप इजीली बता देंगे। जैसे आपको अधिगम के बारे में पूछा गया, आया अधिगम क्या है, अधिगम की प्रकृति को विस्तार से स्पष्ट कीजिए। अब अधिगम का मतलब होता है आप सीख रहे हैं, लर्निंग लिखा हुआ है, लर्निंग मतलब सीखना। अब सीखना कई प्रकार का हो सकता है, जैसे अब सीख रहे हैं हम कोई चीज़ें देखकर, सीख रहे हैं हम क्रिया करके, तो अधिगम क्या है, सीखना है, सीखते हैं हम कई प्रकार से हैं। अब सीखने के कारण क्या होता है, हमारी बॉडी लैंग्वेज चेंज हो जाती है, मतलब हमारे व्यवहार में परिवर्तन आ जाता है। अगर व्यवहार में आपके परिवर्तन आता है तो वो अधिगम कहलाता है, ठीक है। अधिगम का अगर कहें कि संकीर्ण अर्थ वो होता है सीखना या सिखाना, ठीक है ना। लेकिन अधिगम का जो विस्तृत अर्थ होता है वो होता है आपका व्यवहार में परिवर्तन। अब इसी के, इसी को आधार मान के इससे क्या रिलेशन है, बाकी शब्द कैसे बन सकते हैं, कौन-कौन से लाभ हैं या इसकी प्रकृति का विस्तार से वर्णन करना है, तो ये चीज़ हम बता सकते हैं, ठीक है, इजीली। अब अगला आ जाता है, देखिए पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत को व्याख्या कीजिए, या आगे की सब सारी कहानी आप पढ़ लेंगे। फिर देखिए क्या पूछा है, पियाजे के संज्ञानात्मक विकास आपने पढ़ा ही नहीं है, तो संज्ञान तो जानती ना है, संज्ञान में बढ़ाया ज्ञान, यानी इसका कहीं ना कहीं संबंध ज्ञान से था, ठीक है।
और ज्ञान को ही हम मनोविज्ञान की भाषा में संज्ञान भी कहते हैं, ठीक है। अब बात आ जाती है यहाँ पे पहली कि पियाजे ने जो चार अवस्थाएं बताई थी, थोड़ा सा इनकी जानकारी अगर होगी आपको, क्योंकि अवस्थाएं आप अपनी तरफ से नहीं बता सकते, तो एक बार अगर पढ़ा होगा तो इजीली आ जाएगा। चार अवस्थाएं बताई हुई थी, जीरो से दो, ठीक है, इंद्रियजनित गामक अवस्था बोला था इनको, दो से पाँच, दो से सात, ठीक है, दो से सात बताई थी उन्होंने पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, सात से ग्यारह मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, और ग्यारह से पंद्रह या वयस्क ये बताई थी उन्होंने अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था। अब मतलब क्या है, ये चार अवस्थाओं में उन्होंने बालक के विकास को विभाजित किया हुआ था। अब चार अवस्थाओं में आप समझ जाएंगे जीरो से दो में क्या होता है, बच्चा कितना बड़ा होता है, किसके द्वारा कैसे कार्य करता है वो बता देंगे। दो से सात में क्या कैसा बालक कार्य करता है, क्या क्या विकास हो जाते हैं, आप जानते हैं दो साल का बच्चा है, सात साल का बच्चा है, कैसे अंतर आएंगे। फिर सात से ग्यारह में और ग्यारह से पंद्रह में उनमें क्या क्या अंतर आते हैं, तो आप इजीली बता सकते हैं। फिर फिर तो इसको बहुत अच्छे से लिखा जा सकता है, ठीक है, क्योंकि आप प्रैक्टिकल बनिएगा, बच्चों में जो जो परिवर्तन आते हैं उनको लिख दीजिएगा, आपका बिल्कुल सही होगा। अगला जाता है बुद्धि का स्वरूप क्या है, बुद्धि के द्विखंड तथा बहुखंड सिद्धांतों की व्याख्या कीजिए। अब देखिए बुद्धि में एक फैक्ट मानने जाएगा या दो फैक्टर माने जाएंगे या बहुत सारे तत्वों से मिलकर बनी जाएगी, तो यही है, सिर्फ दो तत्वों से मिलकर बनी अगर बता दिया तो द्विखंड सिद्धांत हो गया। अब इसमें दो खंड कौन से थे, एक सामान्य था, दूसरा विशिष्ट था। एक सामान्य और दूसरा विशिष्ट तत्वों से मिलकर बनी होती है तो द्विखंड। बहुखंड मतलब बहुत सारे तत्व हो गए, तो अब सामान्य विशिष्ट के अलावा भी अन्य हो जाते हैं, तो ये चीज़ें हैं। अब देखिए इसमें कुछ नहीं है। अगला देखो क्रिएटिविटी है, सृजनात्मकता क्या है। क्रिएटिविटी क्या होती है, कुछ चीज़ों को नया विकास कर देना, नई चीज़ें बना देना, भाई तो ये सृजनात्मकता है। नई सोच क्रिएटिविटी है आपकी, आपने कुछ नया सोचा, ये क्रिएटिविटी है। तो इसके बारे में आप क्या है, कुछ नहीं है, आप इजीली लिख देंगे बस बना के भी। विशिष्ट बालकों की अवधारणा से समझाइए, आप पिछड़े एवं प्रतिभावान बालक में कैसे अंतर करेंगे। अब देखिए विशिष्ट मतलब होता है आपका जो बालक होता है ना, जो चिल्ड्रन होते हैं ना, एक्सेप्शनल मतलब कह सकते हैं एकदम अलग लोगों से, विशिष्ट विशेष। और दूसरा, अब यहाँ पे दोनों वर्ड आए हैं, एक पिछड़ा होता है और दूसरा प्रतिभावान होता है। अब पिछड़े बालक में और प्रतिभावान में आप अंतर कैसे करेंगे, तो देखिए कई तरीके होते हैं। जो प्रतिभावान होंगे उसके कार्यों में और जो पिछड़े बालक होंगे उनके कार्यों में गतिशीलता में अंतर पाया जाता है। उनके कार्यों में क्रिएटिविटी नहीं होती है पिछड़े बालकों के में, प्रतिभाशील बालकों के कार्य में जो क्रिएटिविटी होती है मतलब सृजनात्मकता होती है। ये बालक किसी कार्य को जल्दी कर लेते हैं, ये बहुत स्लो कर पाते हैं, ठीक है। इस तरह के आपको लिखना है अवधारणा उसकी। हम सारे क्वेश्चन कर सकते हैं इजीली, लेकिन आपको एक ऑप्शन मिलता है जो अच्छा आपको लगता है वो आप कर सकते हैं। एक अच्छे व्यक्तित्व से आप क्या समझते हैं, जो क्या आप बताइए, ये अच्छा व्यक्तित्व क्या है? किसी का व्यवहार अच्छा है तो उसका व्यक्तित्व अच्छा होगा और उससे क्या फ़ायदे हैं ये आप जानते हैं, समाज में उसकी अच्छी वैल्यू होती है और वो बहुत कुछ कर सकता है, ठीक है। उसके विचार अच्छे होते हैं और वो क्रिएटिव होता है, वो मतलब समाज के लिए बहुत ही ज़्यादा योगदान देता है। अगला, धार्मिक संदर्भ में भारतीय मनोविज्ञान के इतिहास का वर्णन कीजिए, तो इसमें भी अब कुछ भी नहीं है। तो आप समझ गए होंगे ना, एक, एक अवधारणा है ये, आप इस तरह से पेपर में लिख सकते हैं इजीली, बहुत कुछ बना के लिख सकते हैं आप अपने तरफ से। और जो हमने इससे पहले वीडियो में पॉइंट बताए हुए हैं, आप उन पॉइंटों को एक बार ज़रूर देख लीजिएगा, नहीं देखे हैं तो उन पॉइंटों को बेस बना के ही आपको इसमें आगे लिखना है। तो जो क्वेश्चन नहीं भी पढ़े हैं आप वो भी बना सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिएगा। और अब मिलते हैं आपके साथ एक नई वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।